Vector triple product, तीन वेक्टर का प्रोडक्ट जो कि वेक्टर क्वांटिटी हो, जिसका नाम है वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट। लगाओ हेडिंग। इसको शॉर्ट में वीटीपी बोलेंगे, वीटीपी, वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट, तीन वेक्टर का प्रोडक्ट। इसका नाम वेक्टर इसलिए है क्योंकि फाइनल जो रिजल्ट निकल के आएगा वो एक वेक्टर क्वांटिटी होगा। लास्ट क्लास हमने पढ़ा था स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, उसमें भी तीन वेक्टर का प्रोडक्ट था, पहले वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट बाकी दोनों के क्रॉस प्रोडक्ट के साथ, लेकिन उसका जो फाइनल रिजल्ट था वो एक स्केलर क्वांटिटी था, इसलिए हमने उसको एसटीपी बोला था, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट। यहाँ फाइनल जो रिजल्ट होगा वो एक वेक्टर, मतलब वेक्टर क्वांटिटी होगा जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगा। चलिए लिखना शुरू करें। लिखो VTP of three vectors, three vectors A, B and vector C is given by, given by, कैसे देते हैं इसको, पहला वेक्टर इसका क्रॉस प्रोडक्ट बाकी दोनों के क्रॉस प्रोडक्ट के साथ, A cross B cross C, ऐसा भी हो सकता है ए क्रॉस बी पहले हो जाए क्रॉस सी। यहां पे ब्रैकेट का बहुत इंपॉर्टेंस है, ख्याल रहे इस बात का। तुम याद करो A dot B cross C में जब मैंने एस टी पी पढ़ाया था तो मैंने बोला था A dot B cross C, यहां ब्रैकेट लगाएं और चाहे ब्रैकेट ना लगाएं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। रीजन उसके पीछे क्या था कि हम पहले डॉट प्रोडक्ट करते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं? क्रॉस प्रोडक्ट। वहां फिक्स है कि पहले क्रॉस ही करना है, तो जिन दो वेक्टर के बीच में क्रॉस लगा हुआ है पहले उसी को हम करते हैं, तो ठीक है वहां पे ब्रैकेट लगाओ ना लगाओ फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन यहाँ ब्रैकेट का बहुत इंपॉर्टेंस है, समझ जाओ पहले। ब्रैकेट अगर बी और सी में लगा है इसका मतलब इन दोनों का पहले क्रॉस प्रोडक्ट होगा। अब क्रॉस प्रोडक्ट से वेक्टर क्वांटिटी निकलता है, तो एक वेक्टर यहां से आएगा, उस वेक्टर का ए के साथ क्रॉस प्रोडक्ट होगा और फिर से दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट, तो फाइनल जो रिजल्ट निकल के आएगा वो एक वेक्टर क्वांटिटी होगा। ठीक है, इसमें क्या है, ए क्रॉस बी, पहले ए और बी का क्रॉस प्रोडक्ट होगा, वो एक वेक्टर निकलेगा और जो जो वेक्टर निकलेगा उसका लास्ट में सी के साथ होगा, और अगेन वेक्टर क्रॉस वेक्टर आपको एक वेक्टर मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है? यानी कि ओवरऑल रिजल्ट वेक्टर आने वाला है। अच्छा, क्या इन दोनों का वैल्यू सेम होगा क्या? नहीं, इस गलतफहमी में बिल्कुल नहीं रहना है। वेक्टर क्वांटिटी है, इसका डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी है, तो इस बात का बिल्कुल ख्याल रखना है कि दोनों का रिजल्ट जो होगा वो बिल्कुल अलग-अलग होगा। तो सबसे पहले तो नोट डाल के ये बात जरूर लिख दो आप कि A cross B cross C हो, यानी कि अगर बी और सी में ब्रैकेट लगा हो और ब्रैकेट लगा हो ए क्रॉस बी में और उसका क्रॉस प्रोडक्ट सी के साथ हो, ये जनरली बराबर नहीं होता है बच्चों। किसी स्पेशल केस में बराबर हो गया तो वो अलग बात है, generally they are not equal. पहली बात।
और निकालना तो आसान है, निकाल तो हम सकते ही हैं। अगर ये निकालना है तो पहले बी और सी का क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट करना हमको आता है, जो रिजल्ट निकल के आएगा उसका क्रॉस प्रोडक्ट ए के साथ कर देंगे। या फिर इसको निकालने के लिए एक फॉर्मूला दिया गया, A cross B cross C है। ध्यान दे बोर्ड पे, मान लो ब्रैकेट बी और सी में लगा है, तो इसको निकालने का आसान तरीका क्या है, जैसे क्रॉस प्रोडक्ट में डिटर्मिनेंट दिया गया है वैसे इसके लिए भी एक तरीका है। सुनो इधर सब बोर्ड पे देखो, फर्स्ट और लास्ट का डॉट प्रोडक्ट यानी कि ए डॉट सी, और जो बच गया वो बाहर, कौन बच गया, बी, वो इस ब्रैकेट के बाहर, बीच में माइनस साइन। देखो बाहर वाले का अंदर सी के साथ हो चुका है डॉट प्रोडक्ट, अब इस बार बाहर वाले का अंदर के साथ जो बचा यानी कि बी, उसके साथ डॉट प्रोडक्ट, और जो बच गया यानी कि वेक्टर सी वो इसके बाहर। याद रखने का और तरीका देखो, मतलब तुम खुद से सोच के बताओ, अगर ए क्रॉस बी में ब्रैकेट लगा और बाहर क्रॉस सी होता तो क्या लिखना चाहिए। कहानी स्टार्ट करना है फर्स्ट और लास्ट से, हमेशा याद रखने का सबसे सिंपल तरीका है कि सबसे पहले फर्स्ट और लास्ट का डॉट प्रोडक्ट ले लो आप, यानी कि ए डॉट सी, बचा कौन, बी, इसको रख दिया बाहर, माइनस साइन, ब्रैकेट के अंदर इसका और इसका काम हो चुका है, बचा है ये, तो अब इसका डॉट प्रोडक्ट सी के साथ यानी कि बी डॉट सी, और जो बचा कौन, ए, वो आ गया बाहर। ठीक है, तो ये लिखने का तरीका बहुत सिंपल, हम लिख लेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है इसका ज्योमेट्रिकल मीनिंग। ज्योमेट्रिकल मीनिंग, जैसे हर चीज का एक ज्योमेट्रिकल मीनिंग है, है कि नहीं। क्रॉस प्रोडक्ट में भी हमने उसका एप्लीकेशन देखा था, ट्रायंगल का एरिया, पैरेललोग्राम का एरिया, एसटीपी में हमने देखा पैरेललो पाइप का वॉल्यूम बन जाता है बॉक्स एबीसी, या फिर one by six box ABC कर दे तो टेट्राहेड्रॉन का वॉल्यूम बन जाता है। वैसे ही A cross B cross C क्या है, किसी ने पूछा कि what is a, what is the meaning of A cross B cross C, एक वेक्टर जो निकाल रहे हो तुम वो वेक्टर क्या है। सुनो अब, जैसे मान लो let us assume कि एक वेक्टर आ गया डी जिसका वैल्यू है A cross B cross C के। अब थोड़ा सा दिमाग लगाना सब लोग, सब लोग थोड़ा थोड़ा सोचो, शायद हम लोग रिजल्ट तक पहुंच जाएं। हाँ जी, सबसे पहले देखो बी और सी, कोई वेक्टर है बी और सी, सब लोग बोर्ड पे ध्यान दो। ये मान लो वेक्टर बी है, ये वेक्टर सी है, ये बोर्ड वाले प्लेन में ले लिया मैंने बी और सी को। तो सबसे पहले तो मुझे इनका क्रॉस प्रोडक्ट करना होता है बी और सी। करो जरा बी क्रॉस सी करो, क्या ये वाला वेक्टर, ये मार्कर, ये मार्कर कौन है, B cross C. A vector कहाँ है पता नहीं, कहीं भी हो सकता है सर, आपकी मर्जी है, जहां मन करे वहां ले लो। मान लो कि ये वेक्टर ए है ये, और ये वेक्टर कौन है,
B cross
B cross C. ये वेक्टर कौन है, बी क्रॉस सी, और ये कौन है, ए। ये ग्रीन वाला जो दिख रहा है वो ए है। अब मुझे क्या करना है, इस बी क्रॉस सी का क्रॉस प्रोडक्ट यानी कि ए का क्रॉस प्रोडक्ट लेना है बी क्रॉस सी के साथ। करो करो, कहां पे गया, किसके बीच का एंगल? ये किसने बोला ए और बी क्रॉस सी के बीच का एंगल 90 डिग्री? ये तो कहीं भी हो सकता है। बी क्रॉस सी का बी और सी से एंगल 90 डिग्री है, वो तो दिख रहा है ना सबको, ये परपेंडिकुलर है दोनों के। ए का क्या भरोसा, कहीं भी हो सकता है, ऐसे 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 कहीं भी हो, मान रहे हैं हम ऐसे। ये तुझे किसने बोला कि ए उस प्लेन में है? Who told you? अपना दिमाग मत लगाओ, <laughs> ठीक है कि नहीं? ए कहाँ है हमें क्या पता, बी और सी कहाँ है हमें क्या पता। कोई दो वेक्टर एक प्लेन में होता है, तीसरा वेक्टर कहाँ है कौन जानता है? ये प्लेन हुए हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। मान लो यहाँ पे let this is vector A, और ये कौन था?
बी क्रॉस सी
बी क्रॉस सी। जरा इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट करो,
थोड़ा नीचे
करो करो, कहाँ जा रहा है? अब एक वेक्टर मिलेगा, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट करना है। अब एक वेक्टर मिलेगा जो इन दोनों के परपेंडिकुलर,
यस
क्या ऐसा कुछ feel आ रहा है?
हाँ sir
ये, ये कौन है? This is A cross B cross C.
B cross
फिर से देखो, फिर से देखो, ये कौन था?
B cross C
B cross C, B और सी के परपेंडिकुलर, देखा? ये कौन था? वेक्टर ए, वेक्टर ए। अब एक इस, इसका क्रॉस प्रोडक्ट लेना है इस मार्कर के साथ, तो दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट लिया तो एक नया वेक्टर आएगा जो कि इस ग्रीन पेन और इस मार्कर के परपेंडिकुलर हो, वो नीचे की तरफ गया, दिख रहा है? ये इन दोनों के परपेंडिकुलर है, देखा? तो जो फाइनल जो रिजल्ट निकला, अब इसको एनालाइज करो, जो फाइनल जो वेक्टर निकल के आया, क्या वो वेक्टर ए और सी के, सॉरी बी और सी के प्लेन में गया?
yes sir
ये जो वेक्टर निकला क्या वो बी और सी के प्लेन में गया?
yes sir
गया। और क्या वो वेक्टर ए के परपेंडिकुलर है?
हाँ sir
ये ग्रीन वेक्टर,
yes sir
जो फाइनल वेक्टर निकला क्या वो बी और सी के साथ कोप्लेनर है? और क्या वो वेक्टर ए के साथ परपेंडिकुलर है? This is the story. कहने का मतलब क्या सर, जब आपने A cross B cross C किया, बी और सी के साथ ब्रैकेट था, तो जो वेक्टर डी निकला वो वेक्टर डी जो होता है वो बी और सी के साथ
coplanar
coplanar और वेक्टर ए के साथ परपेंडिकुलर। क्या हुआ, समझ में आ रहा है तुझे? अच्छा और सुनो, अब चलो फिर से बताओ, मान लो कोई वेक्टर ई मिलता जिसमें मैंने ब्रैकेट लगाया ए क्रॉस बी के साथ और क्रॉस किया वेक्टर सी के साथ, क्या होता बताओ? अब ये जो वेक्टर निकलेगा किसके साथ कोप्लेनर होगा?
A and B
अरे गधे, ए क्रॉस बी के साथ नहीं, ए और बी के साथ, ए और बी के साथ कोप्लेनर होगा और परपेंडिकुलर किसके होगा? सी के साथ। बात समझ में आया? यानी कि A cross B cross C में ये ट्रिपल क्रॉस प्रोडक्ट में जो वेक्टर निकल के आता है वो दो वेक्टर के साथ कोप्लेनर होता है। कौन सा दो वेक्टर? जिनका क्रॉस प्रोडक्ट पहले होता है, जो ब्रैकेट के अंदर होता है, उसके साथ कोप्लेनर होता है, और जो वेक्टर बाहर होता है उसके क्या होता है, वो परपेंडिकुलर होता है। बात समझ आ गई?
लिखो, मैं लिखा देता हूं अभी। तुझे भी समझ में आ गया? बहुत बढ़िया। ऐसे ही बैठ के पढ़ा कर अगले साल से मार्कर उठा के मैं नहीं रहूं तो पढ़ा देना।
कोशिश करेगा ज़रूर।
हम्म, कोशिश क्या, पढ़ा देगा तुम।
कोशिश करेगा।
इसमें लिखना, रुक जाओ, ये जो लिखा है vector D equal to A cross B cross C, इसमें लिखो here the vector D, here the vector D is coplanar with vector B and vector C. Here vector D is coplanar with vector B and vector C and perpendicular with vector A. Vector D is coplanar with vector B and vector C and perpendicular to vector A. लिख लिया? अच्छा, D B C coplanar है तो क्या लिखूं? क्या box of D B C zero? अरे कोई तीन वेक्टर कोप्लेनर तो लास्ट क्लास बताया था उनका बॉक्स जीरो होता है स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट में भाई, और ए के साथ परपेंडिकुलर है तो साथ में D dot A equal to zero. तो ये रिजल्ट आएगा इसका, इस वाले कहानी का। और इसमें लिखो here vector E is coplanar with vector A and B and perpendicular to vector C, यानी कि box of vector E vector A vector B will be zero और साथ में E dot C equal to zero. बात समझ में आ रही है? Vector E is coplanar with vector A and vector B and perpendicular to vector C. ऐसे सवाल पूछता है, तीन वेक्टर दे देगा, बोलेगा बताओ इन दोनों के साथ कोप्लेनर है, इसके साथ परपेंडिकुलर है, वो किसी के साथ भी कोप्लेनर बोल सकता है। तो तुमको ख्याल बस इतना रखना है कि जिन दो वेक्टर के साथ कोप्लेनर बोले उनको पहले डब्बे में रखना है और जिसके परपेंडिकुलर बोले उसको बाहर रखना है। बात समझ आ रही है?
आज तो हॉलीडे होना चाहिए था आसाम में, दिया नहीं क्या है हॉलीडे आज?
हाँ सर नहीं दिया।
देना? हाँ
कल देना।
नहीं, कोई नोटिस तो आया नहीं, नोटिस आने से तो हम लोग भी दे देते ना। कल देगा कि नहीं देगा पता नहीं, देना चाहिए। हाँ
मेरा माँ भी बोल रही थी आज हॉलीडे होना चाहिए।
हाँ, मैं भी कल एड क्या, हाँ देना चाहिए। देखो कब नोटिस आएगा तो फिर, क्योंकि जब भूपेन दा मरे थे तो चार दिन छुट्टी मिला था भाई। दिया था क्या आसाम में? बंद बंद है क्या? अच्छा, लाचित दिवस भी था, हाँ यस। अरे यार हम लोगों को कोई नोटिस मिला ही नहीं यार। चलो कोई नहीं। सवाल लिखो। Vector P equal to given है A cross B cross C, vector Q equal to given B cross C cross A, and vector R equal to given C cross A cross B. You have to find P plus Q plus R. कुछ नहीं, सबका फॉर्मूला लिख के अप्लाई करो, देखो क्या मिलता है लास्ट में। चलिए निकालिए जरा। हाँ जी बोलो, P क्या लिख रहे, क्या फॉर्मूला बनेगा, लिखो खुद से। A dot A dot B, पहले A dot C into B minus A dot B into C, सबको दिखा? प्लस क्यू का लिखो, जल्दी जल्दी लिखो, फिर आर का लिखो, देखो कौन कौन कैंसिल हो रहा है, काटो जो बचा हुआ आंसर।
नहीं दिखा? क्यू में देखो, B dot A into C minus B dot C into A plus R में देखो C dot B into A minus C dot A into B. अरे यही ना,
सर ज़ीरो होगा।
सब कैंसिल नहीं हो रहा है क्या?
Sir
A dot C vector B, C dot A vector B cancel. हम जानते हैं A dot C C dot A बराबर होता है, तो ये दोनों उड़ गया, वैसे ये दोनों उड़ गया, ये दोनों उड़ गया, कितना वैल्यू? जीरो। ये बताओ, vector A equal to I cap plus J cap, vector B equal to J cap plus K cap, vector C equal to K cap plus I cap, ये गिवन है। आपसे बोला find a vector, find a unit vector, ऐसे लिखो, find a unit vector which is perpendicular to, perpendicular to vector C. Find a unit vector which is perpendicular to vector C and coplanar with vector A and B. Find a unit vector which is perpendicular to vector C and coplanar with vector A and B. Coplanar with vector A and B. Unit vector पूछा है, पहले वेक्टर निकालो, यूनिट वेक्टर बाद में। बोला कि एक वेक्टर निकालो जो C के परपेंडिकुलर है और A और B के कोप्लेनर है। मतलब तुमसे क्या पूछना चाह रहा है? अरे बोलो ना, अगर इसको वेक्टर D नाम दे देता हूं तो क्या पूछना चाह रहा है? D equal to क्या?
sir A cross B bracket
bracket में कौन रहेगा?
A cross B.
A cross B, और उसके साथ कौन बाहर? C। लगाओ फॉर्मूला लिखो। फॉर्मूला होता है sir A dot C into B minus, formula रट्टा नहीं मारना, देख के लिखना है, फर्स्ट लास्ट जो बचा बाहर, माइनस ब्रैकेट का दूसरा वाला बाहर वाले के साथ, B dot C into A. सही बात। ए डॉट सी देखो कितना आएगा, A dot C dot product याद है ना, I dot I one, बाकी सब तो जीरो हो जाएगा।
हाँ
दिख रहा है?
हाँ sir.
क्या वन बनेगा?
Yes sir.
तो one into vector B minus B dot C कितना? ये भी देखो वन ही बनेगा, के डॉट के खाली वन बन जाएगा, बाकी सब तो जीरो। तो वन इंटू वेक्टर ए, यानी कि कुल मिला के आपका आंसर होगा vector B minus vector A होगा। बी में से ए को सब्ट्रैक्ट कर दो, J plus K, J plus K minus I plus J, तो जे से जे शहीद हो गया, क्या बचा भाई? के माइनस आई। याद रहे ये वेक्टर है, अपने को यूनिट वेक्टर निकालना है। So we have to find D cap, तो डी कैप हो जाएगा वेक्टर हो गया के माइनस आई और इसका मैग्नीट्यूड कितना जी? रूट टू। और चाहो तो अगर आंसर में बाहर प्लस माइनस लगाया हो तो कंफ्यूज ना हो कभी भी, बार बार बोलता हूं, एक ऊपर की तरफ एक दूसरे डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, तो प्लस माइनस बाहर लगा सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है क्या?
Yes sir.
चलो जल्दी से करके दिखा दो एक और। वेक्टर ए इक्वल टू दिया है I minus J, vector B equal to दिया है जे माइनस के और वेक्टर सी इक्वल टू दिया है के माइनस आई। सवाल पूछा find a vector D, find vector D या फिर डी कैप ले लो, यूनिट वेक्टर निकालना है। Find D cap such that, such that A dot vector D is equal to 0 and box of DBC equal to 0. ऐसे भी दे सकता है, लैंग्वेज ना लिख के वो ऐसे लिख दे तो मतलब तुमको खुद समझना होगा कि अच्छा वेक्टर डी जो है वो ए के परपेंडिकुलर है और बी और सी के साथ कोप्लेनर है, मतलब वेक्टर डी किसके बराबर होगा? हाँ जी विद्वानों, वेक्टर डी किसके बराबर होगा?
Sir bracket में B cross C cross A.
क्या इस बार ए बाहर होगा? यानी कि A A cross B cross C में ब्रैकेट किसके बीच में होगा? बी और सी के बीच में। निकालो जल्दी। That means sir this time vector D is equal to again A cross B cross C, but इस बार ब्रैकेट बी और सी के साथ। चलिए निकाल दीजिए जल्दी से।
I plus J minus two K divided by root six.
ऐसा ही आ रहा है क्या? I plus J minus two K, A dot C into B minus A dot B into C, यही लिखा होगा। ए डॉट सी कितना आएगा, क्या माइनस वन, तो माइनस वेक्टर बी और ए डॉट बी कितना, ये भी माइनस वन, तो minus of minus one vector C, यानी कि कुल मिला के हो गया C minus B. C minus B किया, C minus B, C minus B, तो के माइनस माइनस प्लस के, टू के हो गया, माइनस आई माइनस जे, ये आएगा ना। तो इसका मैग्नीट्यूड कितना, सॉरी यूनिट वेक्टर कितना, two K cap minus I cap minus J cap divided by root six with a plus minus sign. ठीक है भाई। नेक्स्ट, ये सवाल आया था आईआईटी में, A and B are perpendicular vectors, then subjective सवाल था ये, A cross A cross A cross कितना हुआ, एक दो तीन, ए क्रॉस बी, एक दो तीन, इसका वैल्यू पूछा था क्या होगा। चलिए बताइए। बिन पूछे तेरा नाम और पता, रस्मों को रख के।
हाँ भाई इधर देखें सब लोग बोर्ड पे, अब ध्यान से थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा सोचना है। A cross A cross A cross, सबसे पहले इसको देखो लास्ट वाले को। ए क्रॉस बी का मतलब sir magnitude A magnitude B into sine 90, क्या हो गया? अरे गधे क्रॉस प्रोडक्ट है, एक यूनिट वेक्टर आएगा एन वन कैप, आएगा नहीं आएगा?
Yes sir.
Cross product कर रहे हैं भाई, मैग्नीट्यूड खाली नहीं लिखना है। ये वेक्टर ए, अब देखो इधर सब लोग दिमाग लगाओ, ये वेक्टर ए, ये वेक्टर बी, इसके परपेंडिकुलर था, दिया हुआ है ये। बताओ ए क्रॉस बी किधर है? क्या बाहर की तरफ?
Yes sir.
ठीक, सब लोग दिमाग में रखना, ये है एन वन कैप, ठीक है, एन वन कैप का डायरेक्शन आउटवर्ड। अब ये मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड बाहर कर लो, साइन 91 होता है, तो मैग्नीट्यूड ए बाहर आ गया, मैग्नीट्यूड बी बाहर आ गया, ठीक, साइन 91 हो गया, अपने पास बचा A cross A cross A cross. अब इसका क्रॉस प्रोडक्ट क्या एन वन कैप के साथ जाएगा?
Yes sir.
चलो ए दिख रहा है, N one cap दिख रहा है सबको, ए दिख रहा है, एन वन कैप दिख रहा है, लगाओ क्रॉस प्रोडक्ट।
Yes sir.
देखो magnitude A magnitude B A cross A cross, अब यहां लिखता हूं magnitude A magnitude N one cap into क्या साइन 90, क्या एंगल 90 है एन वन कैप और ए के बीच में, और साथ में क्या एक unit vector N two cap बोल दूं।
Yes sir. Yes sir.
चलो ये मैग्नीट्यूड ए बाहर आ गया, तो एक मैग्नीट्यूड ए पहले से था, एक और बाहर आया, ये बन गया magnitude A whole square into magnitude B, magnitude N one cap one हो गया into A cross A cross N two cap. चलो बताओ एन टू कैप किधर गया? हाँ जी, A cross N one cap, left कैसे दिख रहा है तुझे? A cross N one cap किधर? अरे गधे इधर दिखा, दिखता भी तो नहीं है बहुत सारे लोगों को, दिक्कत तो ये है सर। ये एन वन कैप है भाई, इसको इसकी तरफ घुमाओ ना ऐसे, ये देखो नीचे नहीं जाएगा, ये डायरेक्शन है किसका? एन टू कैप का। चलिए आइए, अब A cross N two cap करना है। बाहर चल रहा है magnitude A square magnitude B into A cross, अब इनका cross product magnitude A magnitude N two cap into क्या अभी भी एंगल 90 ए और इसके बीच में
Yes sir.
Sine 90 into एक यूनिट वेक्टर ले लिया एन थ्री कैप। ये मैग्नीट्यूड ए वापस बाहर आया, बाहर बन गया magnitude A whole cube into magnitude B. अब बचा है ये A magnitude N two cap one हो गया क्रॉस एन थ्री, यानी कि एक कहानी और बचा है A cross N three cap. आइए अब बताओ एन थ्री कैप का डायरेक्शन,
Towards the
ए और एन टू कैप सबसे पहले करो, ए और एन टू कैप, इसका cross product N two cap के साथ,
yes
क्या अंदर, क्या अंदर चला गया?
yes
चलो दिमाग में रखना कि एन थ्री कैप अंदर है, बना नहीं पा रहा हूं मैं, यही डॉट है, यही क्रॉस दिखा दूं दिक्कत हो जाएगा, अंदर है। चलिए इसको लिखता हूं मैं magnitude A Q into magnitude B, इसको लिखा मैंने magnitude A magnitude N three cap into sine ninety, और मान लो कि नया डायरेक्शन जो आया उसको एन फोर कैप बोल देता हूं, ठीक। तो ये बाहर आके बन गया magnitude A to the power four into magnitude B, ये वन हो गया, साइन नाइनटी वन हो गया इंटू एन फोर कैप। अब बताओ एन फोर कैप किधर गया, कौन बताएगा? एन थ्री कैप अंदर था, ए इधर है, ये ले लो, ये ए है, ये एन थ्री कैप है, बताओ A cross N three cap
yes sir. B के तरफ B के तरफ ऊपर की तरफ।
क्या ऊपर जाएगा? यस, जे नहीं है बच्चे, वो बी का डायरेक्शन है, और जे थोड़ी है वो बी का डायरेक्शन में। तो क्या मैं एन फोर कैप को अगर बी कैप लिख दूं तो कोई दिक्कत है क्या?
No sir.
ये आपका आंसर है। कोमा में चले गए तो बहुत बढ़िया। एन टू कैप दिखा दूं, एन वन कैप किधर है बोल, बोल एन वन कैप किधर है? बाहर, ये ए इधर है, हाँ चल A cross N two cap कर, किधर जा रहा है अंगूठा, किधर जा रहा है? नीचे, ये रहा एन टू कैप। ज्यादा लिखो, दिमाग लगाने वाला सवाल था, बहुत लोग तो अभी भी कोमा में होंगे मुझे पता है, बहुत लोग समझ भी गए होंगे। हाँ हाँ गाड़ी हूं ना मैं, ले साइड।
अरे हाँ तुम लोग को वही पढ़ाऊँगा, कैलोरीमेट्री पढ़ाऊँगा मैं। सही बोल रहा था तुझे, तुझे पहले से पता होता है ना, मेरे से पहले से। थर्मोडायनेमिक्स तू सब नहीं पढ़ा, तू सब तो क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा ना बे। अच्छा थर्मोडायनेमिक्स केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, हाँ। तुम लोग कैलोरीमेट्री हीट ट्रांसफर वगैरह नहीं पढ़ा होगा। हो गया? इसका वैल्यू बताओगे जरा? Box of A B C दिया हुआ है फोर, आपको बताना है box of A cross B cross B cross C, B cross C cross C cross A, C cross A cross A cross B. अगर इसका बॉक्स पूछे तो क्या बोलोगे?
कैलोरीमेट्री, हीट ट्रांसफर, ध्यान से देखो, आंसर इसके अंदर ही छुपा है। अगर ए क्रॉस बी को थोड़ी देर के लिए पी मान लूं, P equal to A cross B, और क्यू मान लेता हूं बी क्रॉस सी को, और आर मान लेता हूं सी क्रॉस ए को, ऐसे ही मानने की जरूरत नहीं है। अगर मैं ऐसा एज्यूम कर लूं तो ध्यान से देखो तो ये दिया हुआ है P cross Q, Q cross R, R cross A, दिख रहा है?
Yes sir.
और पढ़ाया था मैंने P cross Q, Q cross R, R cross A, क्या हम इसको लिख सकते थे box of P Q R, ऐसा कुछ लिखाया था लास्ट क्लास इंपॉर्टेंट रिजल्ट में।
हाँ सर।
और अगर पी क्यू आर का वैल्यू रख दूं तो जरा ध्यान से देखो तो ये हो गया ए क्रॉस बी, ये हो गया बी क्रॉस सी, और ये हो गया सी क्रॉस ए, और इसका बॉक्स का होल स्क्वायर। और याद करो इसका बॉक्स फिर से क्या ये box A B C whole square बनेगा, तो एक होल स्क्वायर एक होल स्क्वायर कितना हो गया पावर फोर, और वैल्यू गिवन है four, answer is four to the power four. हालांकि चार वेक्टर का प्रोडक्ट भी कभी-कभी दिख जाए तो कंफ्यूज ना हो, हालांकि सिलेबस में तो नहीं है, सिलेबस में तो बहुत कुछ नहीं है जो मैंने पढ़ा दिया, बट स्टिल चलो मैं थोड़ा बहुत आइडिया दे ही दूं तुमको चार वेक्टर में कैसे आते हैं कहानी। दो रिजल्ट है बेसिकली, ए क्रॉस बी इसका डॉट प्रोडक्ट बोल दे सी क्रॉस डी के साथ।
सर सब मेंस में तो नहीं आएगा ना ये?
क्यों नहीं आएगा? पूछा हुआ है ये मेंस में। हाँ। मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, पागल हूँ मैं? एनसीईआरटी में जो है वही मेंस में नहीं आता, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं, बेवकूफ़ी यही है। मैथमेटिक्स एनसीईआरटी का बर्बाद है, बहुत बेकार है। चलो देखो जी, इसको लिखने का, अच्छा ये बताओ स्केलर प्रोडक्ट है कि वेक्टर प्रोडक्ट है?
स्केलर प्रोडक्ट
स्केलर प्रोडक्ट है। ये वेक्टर, ये वेक्टर, वेक्टर का वेक्टर के साथ डॉट, फाइनली होने वाला है डॉट, और डॉट मीन्स स्केलर। अब इसका रिजल्ट कैसे याद रखना है, देखो पहला वेक्टर, इसका डॉट प्रोडक्ट दोनों के साथ, A dot C A dot D, पहले रो में टू बाई टू का डिटर्मिनेंट, फिर दूसरे वेक्टर का B dot C B dot D. बहुत सिंपल, एकदम दिमाग नहीं लगाने का। कोई बोले प्रूफ दो, ये लो, देखो A cross B dot C cross D. अच्छा ऐसे सोचो, A cross B dot C है, इधर देखो ए क्रॉस बी डॉट ये पूरा सी है, क्या position of dot and cross can be interchange scalar triple product में? क्या मैं इसको लिख दूँ A dot B cross C cross D? और इसका फॉर्मूला अभी पढ़ाया मैंने तुमको, क्या पढ़ाया sir? B dot D into C minus B dot C into D. अब इसको इन दोनों के साथ डॉट, तो ये स्केलर क्वांटिटी है, डॉट प्रोडक्ट, ये तो बाहर आ जाएगा, इसका इसके साथ रह जाएगा, तो ये बनेगा बी डॉट डी, ये बाहर आ गया, into A dot C, vector का वेक्टर के साथ, माइनस साइन, ये कांस्टेंट है बाहर, बी डॉट सी इंटू इसका डॉट प्रोडक्ट डी के साथ, ए डॉट डी। और ध्यान से देखो तो ये इस डिटर्मिनेंट का एक्सपांशन है, देखो this into this minus this into this, दिख रहा है? तो अपने लिए तो बहुत सिंपल है भाई याद रखने के लिए, पहले वेक्टर को उठाओ दोनों के साथ डॉट प्रोडक्ट फर्स्ट रो में, दूसरे वेक्टर का दोनों के साथ फिर से डॉट प्रोडक्ट सेकेंड रो में। दूसरा, अगर कहीं दिख जाए ए क्रॉस बी और बीच में क्रॉस प्रोडक्ट आ जाए सी क्रॉस डी, ये वेक्टर है या स्केलर? इसमें तो हर जगह क्रॉस है तो वेक्टर है ऑब्वियसली है। इसको क्या लिखना है, देखो ए बी मतलब इसका दोनों और इसका लास्ट, ऐसे सोचो ये फर्स्ट ये लास्ट, इनका बॉक्स ए बी डी, जो बच गया वो बाहर, कौन? सी, माइनस साइन, फिर ए बी इसके दूसरे वाले के साथ, यानी कि ए बी सी का बॉक्स और जो बच गया कौन? डी, बाहर, खत्म कहानी।
नोट कर लो इसको, कहीं कहीं जरूरत पड़ सकता है गलती से, जनरली नहीं पड़ेगा।
प्रूफ तो नहीं चाहिए ना?
इसका प्रूफ, प्रूफ किसी का भी नहीं चाहिए, लिख लो, कहीं कोई पूछ लिया महान आदमी की बताओ कैसे होगा, एक्सप्लेन करने के लिए जबान होना चाहिए मुंह में।
नहीं, इसका ये वाला। झंझट में पड़ना ही नहीं है।
हम्म,
ये सब झंझट में पड़ना ही नहीं है।
पढ़ना ही नहीं है, क्या चाहता है जीवन में तुम?
हाँ।
हम्म, ऑफलाइन में है दो चार महान पब्लिक बैठा हुआ है यहाँ पे, ये लोग को घर पे मन नहीं लगता है तो इधर आके बैठ जाता है। तो भाई इसी के साथ आपका ये चैप्टर ओवर। अब हम लोग पढ़ेंगे थ्री डी। क्या पढ़ेंगे?
Three.
Three dimensional geometry, three D, three D, three D. हाँ जी, थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री। तो मैं वीडियो को रिस्टार्ट कर दूं, थोड़ा मजा आएगा। नया चैप्टर नया वीडियो होना चाहिए।